तो दिखाईए क्या कुछ तस्वीर हैं आपके पीछे नजर आएंगे और ये खास बात है कि जब आप सदर बाजार की बात करती है तो यहां पर आपको हिंदो मुस्लिम में इकता भी देखने को मिलती है तो यह जो कारिक्रम है इसका आयूजुन मी दोनों जो धर्म है उनके लोगों ने साथ मिलकर किया है यहां आपको तस्वीरों में हनवान जी तो नजर आ रहे होंगे जी नजर आ रहे होंगे जी नजर आ रहे हैं पीछे वाले रच में आपको शगुफता राम लक्षमन और मासीता नजर आएंगे एक बार कि शोबा यात्रा शुरू हो गई है प्रभु राम लक्षमन और सीता दिल्ली वालों को दर्शन देने निकल गए हैं सबसे पहले के लिए जो शोबा यात्रा है यह अभी यहां शुरू हुई है सदर बाजार से और यह दिल्ली के कई एहम हिस्सों को कवर करने वानी है यान बिल्कुल जी बिल्कुल ये भी दिल्ली जो है अजुद्या की तरह ही नजर आ रही है हर प्राणी के अंदर इस वकद आनन्द और उमंग मरी हुई है यूँ तो कहते हैं कि राम हर मन में है कंकंड में है लेकिन जब आप राजानी दिल्ली पहुंच से हैं पूरी गलिया द निकाली जा रहे है लेकिन पूछे ये शोभा यात्रा कहां कहां से होकर निकलेगी अधि आपको बताती हूँ यह दिल्ली के किस किस हिस्से को कवर करने वाली है क्योंकि यह यात्रा जो है काफी लंडी होगी यह यह यात्रा यहां सदर बाजार से होते वे बहादूर गट होते वे डिपिटिगंज होते वे और पूरा एरिया क्रोस करते वे दिल्ली छे के लोकल में बापी सी स्टांट पर आगी। कि यहां जब हम चोबा यात्रा की बात करें तो उसमें हिंदु मुसल्मान इता साथ नजर आने चाहिए आज का ये दिन ऐसा मशूर दिने और उद्गम वाला दिने अंदर से आत्तों परसंद हैं उसके अंदर दोनों कौमों को इखटे होके ये पर्व मनाना चाहिए क्योंकि 500 साल के इतिहास आज दोबारा से जागरत हो गया है और हम हिंदु भाई भी उनसे अपील करते हैं कि वो हमारे इस पर्व के अंदर साथ है अच्छा जब शोबा यात्रा ही निकल रही है यहां पर तो राम भक्त इतने सारे मौजूद है तो एक बार हो जाए